तो हमारा टॉपिक चल रहा है एप्लिकेशन ऑफ इंटिग्रेशन और आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे कंज्यूमर सर्प्लस और पर्डूसर सर्प्लस के बारे में तो फर्स्ट आपके माइंड में सबसे पहले कोशन यह आया हुगा कि सर कंज्यूमर सर्प्लस आप आप में से मैक्सिमूम स्टूर्ट जो है इस ट्रॉपिक को पहले पढ़ चुक्ये सभी पढ़ चुक है किसी को थोड़ा से याद है किसी को नहीं है यह मतरिमाईड करवारेता हूं कंज्यूमर surplus की बात करते हैं पहले ठीक है तो सबसे पहले consumer surplus क्या होता है मान लें कि आपको जो है बहुत तेज प्यास लग रही है बहुत तेज प्यास लग रही है आपको और आपको घंटो घंटो तक आप ऐसे situation में रहे अब आपको दूर कहीं पर चलते फिरते आपको एक पानी वाल आपको मिला और आपको आत्मा इतने प्यासी है और आप इतने प्यास से आप बिल्कुल एक तरिके से इतने बुरी तरी सरवाइब कर रहे हो अब आपके मन में ये है कि अगर यह 100 रुपे का भी एक ग्लास पानी देगा न तो मैं 100 रुपे देखर के भी प्यूंगा बस मुझे पानी चाहिए कुछ भी हो जाए और आप दुकान पर जाते हो और वो दुकान पर आपको वो जो है पानी की बॉडल आपको 10 रुपे में मिल जाती है तो 10 रुपे में पानी के बॉडल आपको मिल गी लेकिन आप उसके अप रेड़ी थे कंजूमर रेड़ी टुपे 100 रुपीस बड़ कंज्यूमर एक्चवल पे 10 रुपीस तो 90 रुपीस आपको पे नहीं करने बुट दस रुपे ही था उसके कीमत पर दस रुपे दिया आप प समझवाइं इसी को हम क्या बोलेंगे कर लिए बैरे बात समझे कर ऑलता है डाग्राम से बीсьरा समझीगा क्योंकि आपको इसके फॉर्मूले के डेरिवेशन में तब ही चीनिये क्लियर होंगी देखिए कंजूमर सरप्लस के लिए एक डिमांड कर डिमांड कर और एक आपका सप्लाई कर ये और आपको पता है कि जहांपर डिमांड और सप्लाई इंटरसेक्ट होते हैं वहांपर प्राइस सेट हो जाता है मार्किट उस प्राइस को ही चार्ज करता है तो quantity यह आपके पास में जीरो है यह जीरो है यह आपका अपना x-axis है यह आपका y-axis है और यहां पर आप देखें आपको थोड़ा रिमाइंड करवा रहा हूं मैं एकनॉमिक्स नहीं पढ़ा रहा हूं क्योंकि एकनॉमिक्स टॉपिक नहीं है टॉपिक है business math लेकिन बिजनस म तो उस पर पस्य बता देता हूं मैं आपको यह आपका equilibrium quantity हो गई x और यह आपका equilibrium price हो गया पी आपको पता है कि market में market में किसी commodity का जो price set होता है वो कोई individual firm decide नहीं करती है वो market की demand and supply force it decide होता है और जहां पर demand supply equal होता है वो equilibrium quantity होते है यह चीज़त आप वो clear है अब आप एक बात को समझें आप सा और समझने की कोशिश भी करेंगा आप इस चीज़ को क्या कि consumer का आपका zero से लेके ओ एक्स तक अगर मैं बालू zero quantity के लिए demand से पता ल आप टोड़ी quantity और बड़ा तो consumers यह पेकने लिए रेडी है और बड़ा होतो consumer यह पेकने लिए एक लिए यह मलें यह सारे price पेकने रेडी है यह मर्केट में price की डिसाइड करा ओ पी तो उसको देने तो इतने ही पढ़ रहे हैं और रेडी वो यह है तो यह सारा का सारा जो हिस्सा उपर वाला क्योंकि पेस को करना पड़ रहा है बट इससे पहले वाले कॉंटिटी के लिए वह जादा कीमत भी देने के लिए तयार है तो यह सारका सारा जो है consumer surplus में आप रहे हैं यह बात समझ गे इसी को हम क्या बोलते हैं consumer surplus क्या कहेंगे इसको consumer surplus तो यह मेरा जो है consumer surplus है बात समझे अब आपको यह चीज़े clear होई कि consumer surplus क्यूं है कि आप आप कि आप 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 जितना आपके अग्जाम और इंटीड है उतने ही वीडियो अबेलेबल होंगी तुकि आप वीडियो है अगर आपके matrix तो 27 वीडियो है तो 28 वीडियो है तो इसका मतलत भी आपके LLP में 28 वीडियो होंगी यह किसने कह दिया मतलब कि क्या सोच करके आप ऐसे सवाल करते हो किसमे इतने वीडियो क्यूं है अगर आपका कोई रह गया तो वो टॉपिक बोलेगा तो यह टॉपिक रह गया मेरा वो टॉपिक बात करेंगी इसमें आठ वीडियो क्यूं है आप सौन में नहीं आ रहे हैं कि मैं वीडियो के जवाब देने के लिए में लूँगा मेरे पास में कल कोर्स खतम करूँगा और मेरे पास में इसके बाद दस दिने रिविजन के लिए और रिविजन में मुझे लिनियर प्रोग्रामिंग पर फोकस करना है और डिफरिशेशन और इंटिग्रेशन चुकि अच्छी से करवाया है उसके बाद ही मैं मैं आपका mathematics of finance पे क्यों focus नहीं करूँगा। मैंने बहुत ज़्यादा उसके questions बाद में previously करवा भी दिये था और उसमें इतना complications नहीं है। और mathematics and determinants में भी इतने complications नहीं है। तो वह बिएकुस state चले जाते हैं बस आपको कुछ methods देखने पड़ेंगे। और वैसी उसमें sufficient classes आपकी होई भी है। तो दो chapter को छोड़ करके बाकी basic calculus और advanced calculus और बात करते हैं linear programming इसके revisions की 10 दिन करेंगे, 2-3 दिन, 2-3 दिन करेंगे linear programming 2 दिन मैं और दे भी दूँगा। तो एक दो question अगर आपको जो doubt हो, clear हो जाएगा। आप कहरें five important question unit wise कब तक आएंगे भुमी का। इसका भी answer मैंने पहले किया हुआ है कि आपके 10 year में आप 2022 से उठा लेजिए और पिछले 5 साल चले जाए किसी chapter matrix determinants के तो वो 5 important question है। और अगर आप mathematics of finance के उठा लेंगे पिछले 5 साले question तो वो most five important questions है। बाद समझें। कि सिंप्लेक्स method हो चुका है idea, simplest method हो चुका है पूरी अच्छी तरह के सो है। चले हुआ हां जी अरे कंजूमर सर्प्लस सज्ट में आपको आया क्या है तो यह सार का सारा आपकोंगा सार्प्लस के लिए बेसिकली अगर मैं यह एरिया निकालना की कोशिश करता हूँ कि यह एरिया क्या है तो आप इस बात को समझेंगे कि मेरे पास में यहाँ पर सबसे पहले एक दिमांड फंक्शन है क्या है इस दिमांड कर से नीचे-नीचे का एरिय के लिए मैं क्या करूँगा डिमांड यहक कर दिमांड फंक्शन है कि यह मेरा डिमांड फंक्शन हों के सारा कशार यहाँ पर क्या होगा आपके पास यह आपके पासप्रक्र मेरी यह सारा ओर आजागा इसके नीचे-नीचे है और अगर 밑mesi काट के निकाल दो और सारा एरिया आ यह आगा देमांड फंक्शन मैं पताता हूं आपको क्या है डिमांड फंक्शन में नीची का अरिया कुन-कौन सा आएगा ये ये एकस सारा एरिया आएगा आपके बास रिमांड फंक्शन में बास समझे और अगर मैं इसमें लिमिट लगा दूँ कि मुझे इस आगे से कोई मतलब ही नहीं है मुझे अपना consumer plus लगाना है मुझे बस यहां तक जो है कहां तक कि मुझे बस यहां तक के उपर focus करना है clearum quantity तक ही consumer plus आता है कहां तक आता है clearum quantity तक आता है तो zero to x कर दिया मैंने तो अब मेरे पास में जो demand function अगर मैं लूँआ इसका integration तो मुझे कहां तक का area आ जाएगा इस demand function और pink line से पहले पहले तक का यह सारा area आ जाएगा बास समझे यहां से लिए करके कुछ इस तरके का area मुझे मिलेगा देखेगा मैं थोड़ा सा इसको mark कर देता हूँ मुझे कौन सा area मिलेगा यह यह सारा white वाला area मुझे मिलेगा लेकिन यह consumer से प्लस सरफ उपर orange वाला section है तो अब मुझे क्या करना पड़ेगा अब इस में से मुझे यह area subtract करना पड़ेगा यह area यह एक rectangle है या नहीं है बताए यह area यह rectangle है या नहीं अब इस area rectangle के लिए क्या करना पड़ेगा मुझे rectangle का area कैसे निकलता है length into breath मतलब कि यहाँ पर quantity और price quantity into price तो यह length into breath इस rectangle का area अगर मैं इसको subtract कर देता हूँ इस पूर rectangle का area मेरी बात समझे तो इस तरीके से आपके पास में क्या जाएगा consumer surplus consumer surplus तो consumer surplus का formula आपको समझ में आ गया कि consumer surplus क्या है x क्या है x equilibrium quantity को represent करेगा यह बात समझ में आपको आई consumer surplus मैं यहाँ पर producer surplus की बता रहता हूँ फिर बाद में हम दो-चार सवाल कर लेते हैं और इसकी कहानी जाएगे खतम अब बच्चे producer surplus की मैं बात करता हूँ ठीके consumer surplus हो गया producer surplus क्या होता है अब एक firm है अब for example मान लो कि मैं अपने course को thousand रुपीस में बेचने के लिए ready हूँ as a producer लेकिन किसी बच्चे ने जो है 5,000 रुपे का course उसने जो है buy कर लिया 5000 रुपीस का तो यह जो 4000 रुपे है यह क्या हो गया यह producer equilibrium हो गया producer surplus हो गया यह बात समझे तो यह क्या हो गया यह आपका producer surplus हो गया इसको हम PSC represent करेंगे अब producer surplus का मतलब क्या हुआ कि यह equilibrium price पर जो है producer को market से क्या price मिल रहा है तो यह market set है market में तो commodity का price यही रहने वाला है यही पैसा मिलेगा लेकिन X quantity से पहले पहले यह supply कर बताता है कि producer क्या price चाज करेगा X से पहले पहले अगर उसको इतनी price भी मिल जाए इस quantity के लिए इतनी भी price मिल जाए इतनी तो वह ready है बेचने के लिए लेकिन X को मिल इतना रहा है तो यह सारा का सारा सेग्मेंट है यह वाला सेग्मेंट यह उसको यह price भी रहा है यह producer equilibrium sorry producer surplus वाला सेग्मेंट है यह सेग्मेंट है यह सर बात समझ में आई आपको clear है यह क्या है यह जो है producer surplus है हांजे देखें producer surplus अब मुझे यह वाला सेग्मेंट अगर मुझे निकालना है मेरे बात समझेगा तो सबसे पहले आपके पास में क्या होने वाला है कि आप जो है हांजे producer surplus की में बात करता हूं तो सबसे पहले आप ना इस rectangle को ले लिजिए इस rectangle का area ले लिजिए rectangle का मतलब की एक्स इंटू पी इस rectangle का area ले लिया बट आपको पूरा rectangle का area आ गया यह तो लेकिन आपको area को सची सिर्फ ग्रीन वाला तो मतलब कि जो supply से नीचे वाला area ना supply से नीचे आला area उसको माइनस करना पड़ेगा तो supply से नीचे वाला area कैसे होगा integration अब हो किसका supply function का किस function का supply function का integration मेरी बात समझे लेकिन supply से नीचे तो कर सारा आ जाएगा मुझे सारा नीचे मुझे बस इसके अंदर-अंदर की बात करनी है तो मुझे limit लगा लेता हूँ 0 से x तक की बात करनी है इस rectangle में से अगर मैं सिर्फ यह वाला area का सब्टेक्ट कर दूगा तो मेरे पास में green area बचेगा तो यह क्या होगा यह producer surplus हो गया बात समझे तो consumer surplus demand function से आता है और producer surplus supply function से आता है consumer surplus में integration करते हैं demand function का उसमें से हम x into p x मतलब equilibrium quantity and p मतलब equilibrium price का multiple minus कर देते हैं limit 0 to x q put कर रहे हैं वो भी आपको सुझ में आ गया होगा और य मैं सवाल पर आता हूं कि एकदम से formula लेकर जाता है तो आप यहां पर थोड़े से disturb रहते हैं मैं मैं मानता हूं कि मैं consumer surplus और ज़्यादा detailing की need है बड़ मैंने वह आपको नहीं बता है क्योंकि फिर economics में आप बहा जाते हैं मेरा business math अब जिसमें में आपको पढ़ा रहा हूँ हां जी the demand function for a commodity is given by the P equals to and demand function given P equals to P basically represented क्या किसो रिप्रेंट कर रहा है equilibrium price of commodity and x equilibrium quantity of commodity but demand function ऐसे है find the consumer surplus when the market demand is one market market demand is one मतलब x given x equals to one यह एक चिस direct और absolute given होगी या तो price या तो equilibrium quantity दोनों में से एक चिस तो absolute given होगी होगी तो आप पहला काम तो करें भी या वैलू रख दें क्या P equals to four minus x square तो one का square and P equals to आपका four minus one तो P equals to three तो आपके पास में P भी आ गया आपके पास में x भी आ गया कभी भी आप आप ऐसे question को solve करें consumer surplus और producer surplus का तो equilibrium price और equilibrium quantity में से एक absolute value given होगी आप उसके function value रखके दूसरा आप निकाल लो मतलब के हाथ में equilibrium price रख लो हाथ में equilibrium quantity रख लो और उसके बाद आप आगे बढ़ें अब consumer surplus के लिए आप consumers surplus का अपना formula apply करेंगे integration of zero two आपके पास में क्या रहता है zero two x और आपके पास में demand function क्या है मेरे पास में जो है basically demand function और minus px this one सबका integration ने होगा सरफ demand function का integration होगा अब consumer surplus equals to 0 two और x की value का अब मेरे पास में one zero two one और demand function का मेरे पास में four minus x square and minus और मेरे पास फी इंटू- defined price का मेरे equals to this one. इसको अगर आप integrate करोगे, तो क्या आएगा integrate करने के बाद? इंटीग्रेट करने आद ये constant तो 4x minus x power 3 upon me 3. ये आजाएगा limit आपके 0 to 1 use करना है minus 3. तो consumer surplus equals to, आप पहले आप यहाँ one put करेंगे, तो 4 minus 1 by 3 clear है जी? ये आगया and minus, अगर आप इसमें 0 put कर देंगे, तो 0, 0 ये 0 हो गया and minus 3 आगे solve करेंगे, consumer surplus को 12 minus 1, क्या जाएगा आपका 11 by 3 और ये आपके पास में minus 3, तो solve करेंगे 9, तो 2 by 3, तो आपके पास में consumer surplus की value की आई, basically 2 by 3 आपके consumer surplus की value आई है, बाद समझे या नहीं समझे भीया, हाँ या ना करें कि आपके इसका ज़रा जवाब दे दो अब जल्दी से, जल्दी जवाब दीजिए चीज़े समझ में आ रही है चले, next question के तरफ आगे बढ़ते है सबसे पहले आपके पास में यहाँ पर गीवन क्या है आपके पास में बच्चे सबसे पहले पी की वैलू गीवन है कि पी इक्वल्स टू पी इक्वल्स टू एक्स प्लस ट्विंटी का स्केर अपॉन हंडर्ड बात समझे find the producer surplus when the market price is 25 हाँ जी देखो ज़रा तो सबसे पहले मेरे पास में 1-400 market price गीवन है मतलब पी गीवन है तो पी की वैलू रख़ो 25 मैंने कहला दोनों ची रख लेंगे आप पी आपको गीवन है पी इक्वल्स टू क्या है 25 अब हमें कॉट्टिटी निकालना है तो पी की वैलू रखोगे 25 इक्वल्स टू X प्लस 20 का whole square divided by 100 यह 100 यहां multiply होगा तो यह 25 सो आप कोशिश करें कि square को transfer कर दे तो आपका root हो गया X प्लस 20 और 25 का वर्गमूल 5 और 2 0 का वर्गमूल 1 0 और minus 20 equals to X and X equals to 30 मैंने क्या का equilibrium quantity और equilibrium price आप अपने हाथ में लेकर के चले अब आपसे producer surplus पूछ रहे हैं तो producer surplus का basically formula क्या है 0 to equilibrium quantity, equilibrium quantity के आपके पास में 30 और आप सबसे पहले PX minus करते हैं this one और आपके पास में supply function क्या है supply function आपके पास में है X plus 20 raise to power 2 divided by 100 with respect to dx यह बास में आपको आई यह नहीं clear है जी? integration आप कर सकते हैं यह x raise to power something है constant number से तो कोई फ़रक पड़ता नहीं है PX है अगर आप इसको integrate कर रहे हो तो integrate करते हैं PX P आपके पास में क्या है यहां पर basically price क्या है आपके पास में 25 और into x cat 30 ठीक है? minus चले इसका integrate करते हैं मैं minus है तो एक से जाल चीज़े minus करेंगा तो मैं यहाँ bracket का use करूँ आप यह मान लोगे x power something है तो क्या हो जाएगा इसमें power में एक addition हो जाएगा x plus 20 power 3 और नीचे भी क्या आएगा 3 आएगा तो यह नीचे 3 आएगा तो क्या हो जाएगा यह और आपको chain rule में मालूम होता था clear है कि जो x की value कुछ और बनी हुई है तो उसको फिर से differentiate करते हैं उसको multiply करते थे क्यूंकि यह x नहीं है नो whole power में तो इसका मैं फिर से क्या करूँगा करूँगा तो क्या आएगा यह तो वन हो जाएगा और यह 0 हो जाएगा अंदर वाले करेंगे तो यह वन होगा तो फिर वन से divide करूँगा तो इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है समझेंगे समझें वह chain rule में multiply होते थे जब इंटीग्रेट कर रहें तो जो इससे हम डिवाइड कर देंगे तो वन से डिवाइड करें कोई फर्क नहीं पड़ता है तो हां जी जी जीरो टू क्या आया थर्टी आया अब सॉल्ट करते हैं प्रडूशर सर्फलस एक पलस टू पच्चिस्तिया पिछेत्तर तो पच्चिस्तिया यहां पर मेरे पास में आ जाएगा फैचल्ट और ये जीरो सात सुबचास माइनस अब सबसे पहले आप इसमें क्या रखेंगे आफ सबसे पहले इसमें तैस रखेंगे तो क्या हो जाएगा तैस बीस पचास का क्यूब upon 300 उसके बाद माइनिस जीरो रखिए तो जीरो रखेंगे तो क्या हैगा 20 बटा 300 का क्यूब अब आगे इसको solve करेंगे तो 750 माइनिस यहाँ solve करेंगे तो भाया सबसे पहले तो upon 30 जीरो रखने पर 20 पर पावर नहीं है इसके पर पावर तीन है ठीक है clear जी मैं संदे अब solve करेंगे यहाँ पर आप तो ps equals to 750 माइनिस पाँच का क्यूब 125 ट्रिपल जीरो और LCM तो 300 ही आना है दो का क्यूब आठ ट्रिपल जीरो ठीक है जी solve करते हैं आगे तो 750 माइनिस तो आपका पास में एक लाख 25,000 में से आपका आठ जार गया तो पाँच जार गया और उसके बाद तीन जार गया एक लाख 17,000 एक लाख 17,000 और अपाउन में क्या है आपका 300 तो आपका दो जीरो तो यह वैसे कड़ गया और आपका तीन तिया नो और दो तीन निम 27 तो 390 तो 750 माइनिस 390 अरे 400 ही घटा लो बात में दस दे देंगे तो कितना बच्छे गया 350, 360 तो 360 क्या है आया पनार वैंने पहले आपको पड़ाया है तो वो इसलिए पड़ाया तकि आपको सब्सक्राइब कर दोनों दिया हुए इस वार इस वार आपका बच्चे डिमांड फंक्शन और सप्लाइफ फंक्शन दोनों ही इवन है अब दिखेगा सबसे पहले अगर आपके पास में यहां पर आप एक चीज मिस कर रहे हैं तो आपको पता है कि अधर फंक्शन तो क dado है होग में इकाम कर रहा हूं कि जो सप्लाइफ और सप्लाइफ अ क्योंक्व यह एक्वर्ण ग्राइंब एक्स एक्वाइब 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 एक्वाइ बादो consumer surplus के लिए consumer surplus का तो 02 आपके पास में demand function क्या है 5 और consumer surplus का फामर लगा रहे तो demand function कहा है आपका 50 minus 8x clear है जी and minus आपके पास में p into x price क्या है मेरे पास में price मेरे पास में 5 है quantity मेरे पास में 5 है इसका integrate करते हैं अगर हम तो ये मेरे पास में 50x आ जाएगा minus 8x square upon 2 आ जाएगा limit अप्लाई करेंगे 025 and minus 25 आ गया बात किसी कर रहा हूँ मैं consumer surplus की बात करता हूँ अब consumer surplus निकालेंगे तो पहले 5 apply करेंगे आप तो यहां पर क्या जाएगा आपके पास तो आपके पास तो आपके पास तो 25,500 यहां पर यह आपकर कट करके क्या है चार और 5 आपके तो 25 चो क्या जाएगा आपका 100 clear है ना बात समझे क्योंकि 5 apply बात समझे और इसके बाद आप इसमें से minus 0 रखो अब 0 जब रखोगे तो यह तो 0 यह 0 कतम का नहीं बस minus 25 भी रहेगा तो consumer surplus equals to 2500 minus 25 equals to 125 बात समझे बात करते हैं हम किसकी producer surplus के अगर हम बात करते हैं यहां पर producer surplus के तो producer surplus में क्या रखने वाले है producer surplus में सबसे पहले आपके पास यह आता है then minus और limit 0 to 5 रखने वाले हैं और supply function आपका पास में क्या है 5 plus x with respect to dx इसका integration कर देते हैं तो producer surplus equals to 25 minus this one integrate करेंगे तो 5x plus x square by 2 and limit 0 to 5 clear है तो आपके पास में producer surplus equals to 25 and minus and limit apply करेंगे तो यह हो जाएगा 25 plus यह 5 का square हो जाएगा 25 बाता 2 अब solve करेंगे producer surplus equals to 25 minus अगर आप यहाँ पर solve करते हैं limit तो apply कर दिये हैं हमने 5, 25, 25 ठीक है तो यहाँ पर solve करेंगे तो क्या जाएगा मेरे पास में 50 और 25, 75 बटा 2 तो ps equals to यहाँ पर 25 minus solve करेंगे तो आपके पास में 35 ज़दा हो जाएगा minus में producer surplus कैसे आगया भी या 25 25 का square 25 25 बटा 2 तो 25 नहीं 50 50 जमा 75 बटा 2 5 अगर put करता हूं इसमें तो मैं पचास 25 75 बटा 2 और मैंस 25 बटा 2 आ रहा है इसका अंसर तो भी यहाँ तॉल करने पर 25 पच्चिस फाइव एक्स एक्स स्क्वेर बाई 2 जीरो रखके तो फाइदा है नहीं अब पांच रख देंगे तो 25 प्लस 25 बटा 2 सॉल करेंगे पचास प्रस 575 2 मैंनेश करेंगे 50 बंस ब्रस मैंने याँ पर सर 2018 नहीं कि पच्चिस कर दीए कि यह तो यहाँ हमेन क्या कर रहा था 50 a 25 है मैं लब 25 कि पर च्चिस कर दिए मैंने अधाय मिस्टेक मिरे से गलती हुए फिप्टी है कि अग्यां कि अग्यां कि अग्यां कि अग्यां कि तो यहां पर भी क्या होगा 50- 50- 50-50-- faculty-- खिकर जी कि तो साल्ट करेंगे अब यहांपर तो सो अम Tatr 沒有 25 पता दो अब आपकर सकते हैं को क्क्राइज को ट्री'll तो टींथ हैं तो टीर अप्लय फंक्शन इड़觉 सबल स्वाल आपके पास में तो यह हाँ जी आप ज़रा इस कोश्चिंगों करो आप चलिए find the consumer surplus and producer surplus ज़रा करो इस कोश्चिंग को प्राइस इंटू कॉंटिटी करोगे ना कॉंटिटी पांच है प्राइस दस है दन देखिए ज़रा कैलक्वेशन आपके अच्छी होने ची कॉंसेप्ट आपको समझ में आ जाएगा तो फिर कोई प्राइस देखें ज़रा क्या है आपके पास में इससे कोई फर्क नी पड़ता है वही आपके मार्किट में प्राइस डिमांड एंड सप्लाई जहां एक्वल होता है वहां सेट होता है कहने का मतलब इसका यह हैं डिमांड फंक्शन एट अपॉन एक्स प्लस वन माइनस टू एंड सप्लाई फंक्शन बन अपॉन टू एक्स प्लस थ्री पहले आप इसको सिंप्लिफाइगे कैसे करें क्रॉस मुल्टिप्लाइग होगा यहां पर अगर आप देखे तो अभी आपका यहां पर एल्सकिम होगा एक्स एट माइ आपके पास में सोला माइनस चार एक्स प्लस वन एक्वल्स टू क्या हो जाएगा आपके पास में एक्स प्लस थ्री इंटू एक्स प्लस वन यही होगा तो सिश्टीन माइनस फोर एक्स माइनस फोर एक्वल्स टू सॉल्ट करेंगे तो यह हो जाएगा एक्स स्क्यार प्लस x यह जागा plus 3x plus 3 अब आपके पास में x square है और यह आपके पास में 4x हो गया और यहां पर आपके पास में minus 4x है तो क्या हुआ x square यहां आफिर की क्या बन जाएगा plus 8x clear है जी यहां plus 3 है यह 16 क्या हो जाएगा minus 13 समझे कुछ गरबड़ करी है कि हमने x square plus 1 plus x 3x plus 3 तो मेरे पास में यह हो गया 4x और यह हो गया 4x तो यह हो गया 8x x square plus 8x यह plus 3 है और यह आपके पास में 13 उटके वहां चला गया तो minus equals 0 एक सेकंड यह 12 हो गया 12 में से आपके पास में 16 में से 4 गया 12 तो 12 में से 3 गया minus 9 equals 0 तो अब होगा 9 एक हम 9 ठीक है जी तो क्या इसको split करेंगे quadratic equation में x square plus 8x minus 9 equals 0 तो x square plus 9x minus x minus 9 equals 0 and x common ले लिया तो x plus 9 और यहां पर मैंने minus का 1 common ले लिया तो x plus 9 equals 0 और यहां पर आप देखते हैं तो x plus 9 मेरे पास में common आया और x minus 1 equals 0 and x equals to minus 9 और x equals to 1 कभी भी quantity आपके negative नहीं होती है इसको भूल जाएए अब आपके पास x1 है तो price क्या होगा आप किसी भी function में रख दीजिए एक function पकड़िए कोई सा भी जो आपको आसान सा लगता है p equals to 1 by 2 x plus 3 और यहां पर p equals to 1 by 2 and x का 1 plus 3 मतलब 4 by 2 equals to क्या जाएगा 2 तो वो दोनों चीज़े आपको चाहिए होती है अपने गोश्चन की कहाने को आगे बढ़ाने के लिए बात करते हैं consumer surplus की तो integrate करेंगे 0 to quantity quantity क्या निकाल चुके हम अलड़ी x की value क्या निकाल चुके है 1 और वो मेरे पास में demand function क्या उसका integrate करेंगा demand function यहाँ पर मेरे पास में है 8 upon x plus 1 and minus 2 clear जी and minus price into quantity तो price क्या है 2 और into quantity क्या है मेरे पास है 1 यह आपको इसको solve करना है integrate करना है आपको बात समझे clear जी को doubt किसी बच्चे को करता है नापको बात समझे को बात समझे करते है जी को बात समझे करता है पूर्ण पूर्ण है अगर इस तरीके से आपको यहां पर क्या करना पड़ेगा इंटिग्रेट करेंगे आप इसको consumer surplus तो आपका one upon x का क्या होता यह तो eight तो constant number है यह होता है log x log x plus one यह रहेगा आपके पास में वन अपॉन x का और minus two and minus two this one minus two x जाएगा माइनस टू एक्स और यह मेरा जीरो टू वन एंड माइनस टू बात समझ गए जी क्लियर है कोई डाउट किसी बच्छे को अब लॉग मेरे पास में क्या है यह एट लॉग एक्स और यह प्लस दिस वन यह संज में आपको आया निया है बताए जरा कि अबивा गास मेले है यह मेह संज में क्स और यह में डाई यह लॉग में रघया है बताव कृमों कर अक्तिक कि यहां पर आपके पास में एक्स की वैलू आप वन रखेंगे पहले कंजूमर सर प्लस के लिए तो एट इंटू लॉग एक्स की वैलू रखेंगे तो क्या जागा मेरे पास में बच्चे टू हो जागा ना बन प्लस वन टू लॉग टू ठीक है और यहां पर वन रखेंगे और जीरो रखेंगे अगर आप value तो यह आपके पास में अगर आप minus 8 log यह log फिर 1 हो जाएगा ठीक है एंड आपके पास तो 0 रखने पर और आपके पास यह तो 0 हो जाएगा फिर minus 2 तो solve करेंगे तो log 1 की value क्या होती है जीरो चीक है तो क्या बचेगा आपके पास में consumer surplus equals to 8 log 2 minus 4 अपका answer होगा पस आपको integration करना आना चाहिए जो कि हमने पहले ही सीख लिया है तो यह मेरे कुछ questions थे consumer surplus and producer surplus के ओपर और sufficient questions की practice हमने किये एक class बाकी है कल आपके course का हो जाएगा end और परसो से हम revision करेंगे differentiation से start करूँगा कोशी करूँगा 23 तारीक तक 24 तारीक तक मैं integration and differentiation के उपर ही focus करूँ 24 तारीक तक 24 के बाद मैं फिर अगले तीन दिन तक आपका मैं linear programming के उपर focus करूँ तो इस दो चीज़ों पर focus करने के बाद बच्चे आपका finally जो है आपका अपने exam से जब जाएंगे तो आप practice कर सकते हैं ठीक है मिलतें जे फिर next class में thank you thank you so much